सुनाया ICSE Board ने Krishan Chandra Ji की एक कहानी को syllabus से ही निकाल दिया, Class 10 के syllabus से ही निकाल दिया, ये कहके ये बच्चों के लायक नहीं है, बच्चे से समझ नहीं पाएंगे and all that, और ये भी सुनाया कि असली वजा है कि हमारे कुछ सियासदान, हमारे कुछ politicians नेता, उन्हें इस कहानी से थोड़ा डर लग रहा है, क्या है इस कहानी में, जिससे उन्हें इतना डर लग रहा है, ये तो तब पता चलेगा, जब कहानी पढ़ी जाएगी, syllabus से तो निकल गई है, अब पढ़ने में और भी साद हमजाएगा, जामुन का पेड, क्रिश्म चंदर जी, 1961 में उसे पद्म भूशन से नवाजा गया था, कहानी कुछ ऐसी है, रात को बड़ी जोर का अंधर चला, सेक्रेटेरियेट के लॉन में जामुन का एक पेड गिर पड़ा, सुबा जब माली ने देखा, तो उसे मालुम हुआ कि पेड की नीचे का आदमी दबा पड़ा है, माली दोड़ा-दोड़ा चप्रासी के पास गया, चप्रासी दोड़ा-दोड़ा क्लरक के पास गया, क्लरक दोड़ा दोड़ा सुप्रिटेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड माली ने पेड के नीचे दबे आदमी के तरफ इशारा किया हाँ ये आदमी सुप्रिडेंडेंडेंट सोच में पड़ गया पता नहीं जिन्दा है के मर गया एक चप्रासी ने पूछा मर गया होगा इतना भारी तना जिसकी पीट पर गिरे वो बच के से सकता है दूसरा चप्रासी बोला नहीं मैं जिन्दा हूँ दबे वे आदमी ने बमुश्किल कराते हुए कहा जिन्दा है एक क्लोग में हैरत से कहा पेड को हटा कर इसे निकाल लेना चाहिए माली ने मश्वरा दिया मुश्किल मालूम होता है एक काहिल और मोटा चप्रासी बोला पेड का तना बहुत भारी और वजनी है क्या मुश्किल है माली बोला अगर सुप्रेटेंडेंडेंट साब हुकम दे तो अभी 15-20 माली चप्रासी और क्लाक जोर लगा के पेड के नीचे दबे आदमी को निकाल सकते हैं माली ठीक कहता है बहुत से कलाक एक साथ बोले लगाओ जोर हम तयार है एकदम बहुत से लोग पेड को काटने पर तयार हो गए ठैरो सुप्रिटेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे रबे हुए आदमी के इर्दगिर्द बहुत भीड़ हो गई थी। लोग तरह तरह की बाते कर रहे थे। कुछ मंचले क्लाकों ने मामले को अपने हाथ मिलेना चाहा। वो हकूमत के फैसले का इंतजार कि ये बगएर पेड को खुद से हटाने के तयारी कर रहे थे। कि इतने में सुप्रेटेंडेंडेंट फाइल ये भागा भागा आया। बोला हम लोग खुद से इस पेड को यहां से नहीं हटा सकते। हम लोग वानिज्य विभाग के करमचारी हैं और ये पेड का मामला है। पेड क्रिशी विभाग के तहट आता है। इसलिए मैं इस फाइल को अर्जंट मार्क करके क्रिशी विभाग को भेज रहा हूँ। वह पेड़ों ने फॉरन लिखा कि पेड़ों को हटवाने या ना हटवाने की जिम्मेदारी खृषी विभाग की है वानिज्य विभाग का इस मामले से कोई तालुक नहीं है दूसरे धिन भी फाहिल चलती रही शाम को जवाब आ गया हम इस मामले को हौटी कल्चर विभाग के शेत्र में आता है रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भात खिलाया हालाके लॉन के चारों तरफ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानून को अपने हाथ में लेकर पेड़ को खुद से हटवाने की कोशिश ना करें मगर एक पुलिस कॉंस्टेबल को रहम आ गया और उसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी माली ने दबे हुए आदमी से कहा तुम्हारी फाइल चल रही है उमीद है कि कल तक फैसला हो जाएगा दबा हुआ आदमी कुछ ना बोला माली ने पेड़ के तने को घौर से देखकर कहा अच्छा है तना तुम्हारे कूले पर गिरा अगर कमर पर गिरता तो रीड की हड़ी तूच जाती दबा हुआ आदमी फिर भी कुछ न बोला माली ने फिर कहा तुम्हारा यहां कोई वारिस हो तो मुझे उसका अता पता बताओ मैं उसे खबर देने की कोशिश करूँगा कड़ा जवाब लिखा गया था काफी आलोचना के साल उससे होटी कल्चर विभाग का सेक्रेटरी साहित्तिक मिजाज का आदमी मालूम होता था उसने लिखा था हैरत है इस समय जब पेड उगा उसकी बड़े पैमाने पर चल रही है हमारे मुल्क में ऐसे सरकारी अफसर मौझूद है जो पेड काटने की सला दे रहे है वो भी एक फलदार पेड को और वो भी जामुन के पेड को जिसका फल जनता बड़े चाव सिखाती है हमारा विभाग किसी भी हालत में इस फलदार पेड को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता अब क्या किया जै एक मंचुले ने कहा अगर पेड नहीं काटा जा सकता तो इस आदमी को काट कर निकाल लिया जाए ये देखिए उस आदमी ने इशारा से बताया अगर इस आदमी को बीच में से यानि धर की जगा से काटा जाए तो आधा अदमी इधर से निकलाएगा और आधा अदमी उधर से बाहर आ जाएगा और पेड़ भी वहीं का वहीं रहेगा मगर इस तरह से तो मैं मर जाओंगा दबे हुए आदमी ने इतराज किया ये भी ठीक कहता है एक क्लरग बुला आदमी को काटने का नायाब तरह का पेश करने वालों ने एक पुखता दलील पेश की आप जानते नहीं आज कल प्लास्टिक सर्जरी के जरिये भड़ की जगा से इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है अब फाइल को मेडिकल डेपार्टमेंट में भेज दिया गया मेडिकल डेपार्टमेंट ने फॉरण इस पर आक्शन लिया और जिस दिन फाइल मिली उसने उसी दिन विभाग के उस सबसे काबिल प्लास्टिक सर्जन को जाँच के लिए मौके पर भेज दिया सर्जन ने दबेवे आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसके सिहत देखकर खून का दबाव, सांस की गती दिल और फेपड़ों की जाँच करके रिपोर्ट भेज दी कि इस आदमी का प्लास्टिक ऑपरेशन तो हो सकता है और ऑपरेशन कामयाब भी हो जाएगा मगर आदमी मर जाएगा लेहाजा ये सुझाब भी रद कर दिया गया रात को माली ने दबे हुए आदमी की मुँ में खिजड़ी डालते हुए उससे बताया अब मामला उपर चला गया है सुना है कि सेक्रेटेरियट के सारे सेक्रेटेरियों की मीटिंग होगी उसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा उमीद है सब काम ठीक हो जाएगा दबा हुआ आदमी एक आह भर कर आहिस्ता से बोला हमने माना के तगाफल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक माली ने अचंबे से मुँ में उंगली दबाई हैरत से बोला क्या तुम शायर हो दबे हुए आदमी ने आहिस्ता से सरहला दिया दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया चपरासी ने क्लरक को और क्लरक ने हेट क्लरक को थोड़ी देर में सेक्रेटेरियट में ये बात पहल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है बस फिर क्या था लोग बड़ी संख्या में शायर को देखने के लिए आने लगे इसके खबर शहर में पहल गई और शाम तक महले महले से शायर जमा होने शुरू हो गए सेक्रेटेरियट का लॉन भाती-भाती के शायरों से भर गया सेक्रेटेरियट के कई क्लरक और अंडर सेक्रेटरी तक जिने अदब और शायर से लगाव था रुख गए कुछ शायर दबेवे आदमी को अपने घजने सुनाने लगे कई क्लरक अपने घजनों पर उनसे सला मश्वरा मांगने लगे जब ये पता चला कि दबा हुआ आदमी शायर है तो सेक्रेटेरियट की सब कमिटी ने फैसला किया कि चुकि दबा हुआ आदमी एक शायर है लहाजा इस फाइल का तालुक ना तो क्रिशी विभाग से है और ना ही होटी कल्चर विभाग से बलकि सिर्फ संस्कृती विभाग से है अब संस्कृती विभाग से गुजारिश की गई कि वो जल्द से जल्द इस मामले में फैसला करें और इस बदनसीब शायर को इस पेड के नीचे से रिहाई दिलवाई जाए फाइल संस्कृत विभाग के अलग-अलग सेक्शन में होती हुई साहित अकादमी के सच्चिव के पास पहुची बिचारा सच्चिव उसी वक्त अपनी गाड़ी में सवार होकर सेक्रेटेरियट पहुचा और दबेवे आदमी से इंटर्व्यू लेने लगा तुम शायर हो उसने पूछा जी हाँ दबेवे आदमी ने जवाब दिया क्या तखल्स रखते हो अवस अवस सच्चिव जोड से चीखा क्या तुम वही हो जिसका मजमुआए कलामे आक्स के फूल हाल ही में प्रकाशित हुआ है दबेवे शायर ने इस बात पर सिरह लाया क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो सच्चिव ने पूछा नहीं है है सच्चिव जोड से शीखा इतना बड़ा शायर अवस के फूल का लेखा और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं तो फुफ कैसी खलती हो गई हमसे कितना बड़ा शायर और कैसी गुमनामी के अंधेरे में दबा पड़ा है गुमनामी के अंधेरे में नहीं बलके ये पेड के नीचे दबा हुआ भगवान के लिए मुझे इस पेड के नीचे से निका लिए अभी बंदोबस्त करता हूँ सचिव फॉरन बोला और फॉरन जाकर उसने अपने विभाग से रिपोर्ट पेश की दूसरे दिन सचिव भागा भागा शायर के पास आया और बोला मुबारक हो मिठाई खिलाओ हमारी सरकारी अकादमी ने तुम्हें अपनी साहित्ते समती का सदस से चुन लिया है कर सकते सचिव ने कहा जो हम कर सकते थे वो हमने कर दिया बलके हम तो यहां तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीवी को पेंशन दिला सकते हैं अगर तुम आवेदन दो तो हम ये भी कर सकते हैं मैं अभी जिन्दा हूँ शाहर रुक रुक कर बोला मुझे जिन्दा रखो मुसीबत ये है कि सरकारी अकादमी का सचेव हाथ मलते वे बोला हमारा विभाग सिर्व संस्कृती से तालुक रखता है आपके लिए हमने वन विभाग को लिख दिया है अर्जंट लिखा है शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया कि कल वन विभाग के आदमी आकर इस पेड को काट देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी माली बहुत खुश हुआ हाला कि दबे हुए आदमी के सेहत जवाब दे रही थी मगर वो किसी ना किसी तरह अपनी जिंदगी के लिए लड़े जा रहा था कल तक सुबा तक किसी ना किसी तरह उसे जिंदा रहना है दूसरे दिन जब वन विभाग के आदमी आरा को लाड़ी लेकर पहुँचे तो उन्हें पेड काटने से रोग दिया गया मालुम हुआ कि विदेश मन्तराले से हुकम आया है कि इस पेड को ना काटा जाए वजय ये थी कि इस पेड को 10 साल पहले पिटोनिया के प्रधान मंत्री ने सेकरिटेरियर्येट के लॉन में लगाया था अब ये पेड अगर काटा गया और ये भी तो समझ लो कि पिटोनिया सरकार हमारी सरकार को कितनी मदद देती है। क्या हम इनकी दोस्ते के खातिर एक आदमी की जिंदगी को भी कुर्बान नहीं कर सकते। शायर को मर जाना चाहिए। बिलकुल। अंडर सेक्रेटरी ये सुप्रेटेंडेंडेंट को बताया, आज सुबह प्रधान मंत्री दौरे से वापस आ गए हैं, आज चार बजे विदेश मंत्रा ले इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा, वो जो फैसला देंगे वही सबको मनजूर होगा। शाम चार बजे खुद सुप्रेटेंडेंडेंडेंड शायर की फाइल लेकर उसके पास आया, सुनते हो, आती है खुशी से फाइल लहराते हुए चिलाया, प्रधान मंत्री ने पेड़ को काटने का हुकम दे दिया है, और इस मामले की सारी अंतराश्ट्री जिम्मेदारी अपने सर ले ली है, कल ये पेड़ काट दिया जाएगा, और तुम इस मुसीबत से छुटकारा पालोगे, सुनते हो, आज तुम्हारी फाइल मुकमल हो गई, सुप्रेटेंडेंडेंडेंड ने शायर के बाजू को हिला कर कहा, मगर शायर का हाथ सर्द था, ठंडा पढ़ चुका था, आखों के पुतलियां बेजान थी, और चीटियों के एक लंबी कतार उसके मुँ में जा रही थी, उसके जिन्दगी के फाइल मुकमल हो चुकी थी, अब इस कहानी से क्या इतराज है, आप खुद ही समझतार,